नमस्कार, तनु बैच किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम कद्दू की खट्टी मीठी चटपटी मसाले वाली सब्जी बनाने की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। इसके लिए कढ़ाई हमने गरम करने रखा है, जिसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब उसमें एक चम्मच मेथी दाना डाल देंगे। इस सब्जी में हमने ज़्यादा किसी मसालों का इस्तेमाल नहीं किया है, कम से कम इंग्रेडिएंट्स में यह सब्जी बनाई है। मेथी दाना जब अच्छे से ब्राउन हो जाएगा, एक चम्मच से हिलाकर इसको। कद्दू की सब्जी बनाने के लिए हमने लिया है एक किलो कद्दू, जो ज़्यादा ना पका है ना ज़्यादा कच्चा है। बीज अलग करके छिलका अलग कर दिया है और छोटे टुकड़ों में काट लिया है। कढ़ाई में डाल देंगे, स्पैचुला से चलाकर अच्छे से मिक्स करेंगे। दो मिनट ऐसे ही खुला इसको पकाना है। दो मिनट में इसका मॉइस्चर कम हो जाता है और ये अच्छे से भुन जाता है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। मसाले में हमने लिया है स्वाद के अनुसार नमक, ये एक चम्मच नमक है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सबको अच्छे से चम्मच से हिलाकर मिक्स कर देंगे और एक ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर पकने के लिए रखेंगे। पाँच मिनट में मीडियम लो फ्लेम पर ये कद्दू अच्छे से पक जाएगा। एक बार चम्मच से चला देंगे बीच में। कद्दू जब अच्छे से चम्मच से दबने लगे तब इसमें हमने लिया है आधा कप गुड़। गुड़ से बनाएंगे इसको। गुड़ डाल दिया है और एक ढक्कन से कवर कर दिया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर, क्योंकि खट्टा मीठा टेस्ट का कद्दू बना रहे हैं। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। एक बॉईल आने पर फ्लेम ऑफ करके इसको सर्विंग बोल में निकालेंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। ये खट्टी मीठी chatpati kaddu ki sabji बनकर तैयार है। तो आप भी ट्राई ज़रूर करिए सब्जी को और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलिए। एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए तनु बैच किचन।